Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो जैसा कि आपको पता है कि AIBE 17 का जो रिज़ल्ट है वो कल घोषित कर दिया गया है। बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने अपना रिज़ल्ट देख भी लिया है और बहुत सारे लोग पास भी हैं और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिनका रिज़ल्ट जो है विथहेल्ड लिख के आ रहा है या रिजेक्ट लिख के आ रहा है। तो विथहेल्ड और रिजेक्ट क्यों लिख के आ रहा है और इसके बारे में BCI क्या कहती है, इनका रिज़ल्ट कैसे सही होगा, ये कैसे पास होंगे, इसके बारे में सेपरेट में मैं एक वीडियो डिटेल में बनाऊंगा और वो सारी चीज़ें बताऊंगा कि अगर आपका रिज़ल्ट विथहेल्ड लिख के आ रहा है तो आप कैसे उसको सही करेंगे, कैसे आपका रिज़ल्ट दोबारा BCI के द्वारा पब्लिश किया जाएगा। तो बिल्कुल आप लोग परेशान ना होइए, जिनका रिज़ल्ट विथहेल्ड लिख के आ रहा है उसके बारे में मैं शाम तक जो है एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, एक डिटेल में वीडियो बनाऊंगा और सारी चीज़ें आपको आसान सा लैंग्वेज में समझाने की कोशिश करूंगा। तो जो लोग विथहेल्ड रिजल्ट लिख के आ रहा है उससे परेशान हैं, बिल्कुल परेशान ना होइए, आप लोग दोबारा आपका जो है रिजल्ट घोषित किया जाएगा और आप जो है पुनः पास किए जाएंगे। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे AIBE 17 के उस लेटेस्ट अपडेट के बारे में। तो जैसा कि आप जानते हैं, जैसे ही कल शाम को रिज़ल्ट आया उसके बाद से वेबसाइट जो है उनका जो है सर्वर डाउन हो गया। वेबसाइट पे जो है आपका रिज़ल्ट अपलोड नहीं हो पा रहा था, आप उसको नहीं देख पा रहे थे। तो ये सारी समस्याएं कल से ही उत्पन्न हुई हैं। तो इसको लेकर के BCI ने एक नया नोटिफिकेशन निकाला है और वो सारी चीज़ें उस नोटिफिकेशन में उन्होंने बताई है। तो जो लोग रिज़ल्ट देख चुके हैं, जो लोग पास हैं, उन सबको शुभकामनाएं। जो लोग नहीं पास हैं, जो लोग अभी तक रिज़ल्ट नहीं देखे हैं, तो उम्मीद करता हूं जब भी अपना रिज़ल्ट देखेंगे वो लोग भी पास होंगे। तो AIBE 17 जो है रिज़ल्ट पब्लिश कर दिया गया है। अब जो है उसके बाद से आज एक पुनः जो है AIBE के ऑफिशियल वेबसाइट पे एक नोटिफिकेशन आया है। उस नोटिफिकेशन को हम लोग देख लेते हैं, उसमें क्या कहा गया है। तो मैंने आपको बताया कि कल जो है रिज़ल्ट पब्लिश कर दिया गया था। बहुत सारे लोग कल से ही ट्राई कर रहे हैं लेकिन रिज़ल्ट नहीं देख पा रहे हैं। तो रिज़ल्ट कैसे चेक करना है मैंने आपको कल ही बता दिया था। यहाँ पे देखिए AIBE के ऑफिशियल वेबसाइट पे जा कर के यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद से लॉगिन आईडी और पासवर्ड जो आपका रजिस्टर्ड ईमेल आईडी है वहाँ पे गया होगा। जिस भी ईमेल से आप फॉर्म भरे होंगे उस ईमेल पे जो है आपका जो है लॉगिन आईडी या यूज़र आईडी और पासवर्ड दोनों वहाँ पे सेंड किया गया है। तो उसको जो है इस लिंक पे क्लिक करके आप अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड डालेंगे और पुनः जो है अपना आप रिजल्ट जो है देख लेंगे।
नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, उसके नीचे एक नोटिफिकेशन है AIBE 17 के संबंध में। तो इस नोटिफिके-, नोटिफिकेशन के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जो आज का जो नोटिफिकेशन है जो BCI ने पब्लिश किया है उसको देख लेते हैं। तो सबसे नीचे यहाँ देख लीजिए, एक मिनट मैं इसको थोड़ा जूम कर दूँ। देखिए यहाँ पे लिखा है, dear candidates, this is to inform you that due to some technical glitch on website, the website is under maintenance till 5 PM. After 5 PM you can access your result. यानी कि शाम 5 बजे तक जो है, आज शाम 5 बजे तक AIBE का जो ऑफिशियल वेबसाइट है जहां पे रिज़ल्ट पब्लिश किया गया है वो मेंटेनेंस में है। सम जो है टेक्निकल इशूज़ आ गए हैं, वेबसाइट चल नहीं रही है, तो उसको मेंटेन किया जा रहा है, उसको सही किया जा रहा है और शाम 5 बजे तक उसके मेंटेनेंस में लोग लगे रहेंगे। शाम 5 बजे के बाद से जिन लोगों ने AIBE 17 का रिज़ल्ट नहीं देखा है वो उसे देख सकते हैं। तो आप लोग बिल्कुल परेशान ना होइए, 5 बजे के बाद से कभी भी आप जो है अपना रिज़ल्ट आसानी से चेक कर सकेंगे, क्योंकि वहाँ पे जो AIBE का जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पे मेंटेनेंस का कार्य चल रहा है, इस वजह से आपका रिज़ल्ट जो है, अ, नहीं दिख रहा है, सर्वर not found लिख के आ रहा है। तो ये सारी समस्याएं हैं जो कि शाम 5 बजे तक सॉल्व हो जाएंगी। शाम 5 बजे के बाद से जो भी AIBE में एग्ज-, जो भी AIBE exam में बैठे थे वो लोग अपना लॉगिन आईडी, यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल के अपना रिज़ल्ट चेक कर लेंगे। तो ये इन्फॉर्मेशन जो है BCI के ऑफिशियल वेबसाइट से जो है पब्लिश की गई है AIBE के वेबसाइट पर। तो आप लोग बिल्कुल परेशान ना होइए, शाम 5 बजे तक का इंतज़ार कीजिए। शाम 5 बजे के बाद से जैसे ही मेंटेनेंस का कार्य कंप्लीट हो जाएगा वैसे आप आसानी से अपना रिज़ल्ट चेक कर लेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे उन कैंडिडेट्स के बारे में जिनका रिज़ल्ट जो है, अ, रिजेक्ट या विथहेल्ड लिख के आ रहा है, तो आखिर वो लोग पास कैसे होंगे, इस बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। तो आप लोग बिल्कुल परेशान न होइए, सब लोग पास होंगे। उसका प्रोसेस क्या होगा मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो जुड़े रहिए मेरे चैनल के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।